नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका फिर से स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विद्यार्थी जीवन से संबंधित सभी सूचनाएँ दी जाती हैं, चाहे वो भर्तियों से संबंधित कोई नोटिफिकेशन हो या भर्तियों से संबंधित कोई सरकार का शासनादेश हो या विद्यार्थी जीवन से संबंधित हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट का कोई आर्डर इत्यादि। उसी क्रम में आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश में आरक्षण की नई नीति की। सूचना ये है कि ओबीसी और एससी के जो आरक्षण नियम हैं वो अब बदल जाएँगे। लिखा है, यूपी में दलितों और पिछड़ों के आरक्षण को नए सिरे से बांटने की तैयारी, योगी सरकार जल्द ही नए कोटे सिस्टम को देगी मंजूरी। मंजूरी के बाद पिछड़े और अति पिछड़ों को और अति दलित को भी मिल सकेगा आरक्षण का लाभ। इससे संबंधित सिफारिशों को लागू करने के लिए शासन स्तर पर सहमति बन गई है। ये भारतीय जनता पार्टी की बहुत ही पुरानी योजना है जिसको यह अब लागू करने जा रही है। इसकी पूरी बात करेंगे इस वीडियो में कि किन किन वर्गों में किसको किसको बांटा गया है और किस तरीके से किसको आरक्षण अब मिलेगा। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले एक बात और, अगर ये वीडियो आपको पसंद आते हैं या इस तरीके की सूचनाएँ आपके काम की हैं तो वीडियो को लाइक अवश्य कर लें और जो मित्र अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर पाए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें ताकि आप लोगों को इसी तरीके की ऑथेंटिक जानकारियाँ समय-समय पर मिलती रहें। ये हिंदुस्तान समाचार पत्र है और इसमें लिखा हुआ है कि उत्तर प्रदेश में दलितों और पिछड़ों को कोटे से कोटा देने की तैयारी, जाने क्या है सिफारिश। मामला मैं आपको पहले दो लाइन में बता देता हूँ। सरकार का ये कहना है कि ओबीसी में कुछ खास लोगों को ही आरक्षण का लाभ मिलता है। बहुत सी ऐसी जातियाँ हैं ओबीसी में जिनको अभी तक आरक्षण का उचित लाभ नहीं मिल सका है। सरकारें क्या करती रही हैं कि जिन जातियों का विकास नहीं हो पाया है, जो मुख्य धारा पे नहीं आ पाई हैं, उन ओबीसी जातियों को एससी में भेज देती हैं और इनका जो विकास है तब पर भी नहीं हो पाया है। इसलिए अब अलग-अलग जातियों को अलग-अलग आरक्षण दिया जाएगा। इसी तरीके से दलित में बहुत सी ऐसी जातियाँ हैं जिनको आरक्षण का कोई लाभ नहीं मिल पाया है और कुछ जातियाँ ऐसी रही हैं जिनको ही केवल आरक्षण का लाभ मिल पाया है। आगे बढ़ने से पहले एक बात और बता दूँ, सरकार ने क्या किया क्या नहीं किया है इसमें मेरा कोई विचार नहीं है। सरकार ने जो किया है उसकी मैं केवल आपको सूचना दे रहा हूँ और मैं ये भी नहीं कह सकता कि ये अच्छा है या बुरा है। लिखा है कि उत्तर प्रदेश सरकार दलितों और पिछड़ों के आरक्षण में बंटवारे को जल्द ही मंजूरी देने जा रही है। सामाजिक न्याय समिति की सिफारिशों को लागू करने के लिए शासन स्तर पर सहमति बन गई है। जल्द ही इसे कैबिनेट में रखा जाएगा। समाज कल्याण विभाग मसौदा बना रहा है। इससे अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग की उन जातियों को आरक्षण का पूरा लाभ मिल सकेगा जो अब तक आरक्षण के फायदे से वंचित रही हैं। दलितों के लिए एक हुकुम सिंह कमेटी थी, उसकी सिफारिशें काम करेंगे। लिखा है, योगी सरकार ने दलितों के आरक्षण को नए सिरे से निर्धारण करने के लिए कोई सामाजिक न्याय समिति नहीं बनाई। राजनाथ सिंह जब मुख्यमंत्री थे तब एक मंत्री थे हुकुम सिंह, इनकी अध्यक्षता में सामाजिक न्याय समिति बनी थी और इस समिति ने जो दलित जातियाँ हैं उनका विभाजन किया था और बताया था कि दलित जातियों में ये ज़्यादा दलित हैं, महादलित हैं और इनको अलग से आरक्षण मिलना चाहिए। और जो हुकुम सिंह कमेटी ने जो सिफारिश की थी उसी कमेटी के अनुसार रिजर्वेशन दिया जाएगा। जो भाजपा सरकार थी अभी की योगी सरकार, इसने ओबीसी के लिए एक समिति बनाई थी। तो नीचे लिखा कि योगी ने ओबीसी आरक्षण को नए सिरे से तय करने के लिए सामाजिक न्याय समिति गठित की थी। समिति ने पिछले साल दिसंबर में सरकार को रिपोर्ट सौंप दी है और यहाँ पर लिखा कि 79 पिछड़ी जातियाँ थीं, उनको तीन भागों में बांटा गया है। और आगे देख लेते हैं कि तीन जो वर्ग बनाए हैं उसमें कौन सी जाति किस वर्ग में आती है। ये देखिए, ये तीन श्रेणियाँ बनाई गई हैं। पहली श्रेणी में कुर्मी, यादव और चौरसिया जो संपन्न जातियां हैं, इनको पहली श्रेणी में रखा गया है और उसके बाद में दूसरे भाग में किया गया है कुशवाहा, शाक्य, लोध, साहू, तेली, गुज्जर, माली। जो 27 प्रतिशत रिजर्वेशन उत्तर प्रदेश में ओबीसी को दिया जाता है, अब ये पहली, दूसरी और तीसरी श्रेणी में अलग-अलग 27 परसेंट को बांट दिया जाएगा। अभी यहाँ पर ये स्पष्ट नहीं है कि जो पहली श्रेणी में है उनको कितना, दूसरी श्रेणी में है उनको कितना और जो तीसरी श्रेणी में है उनको कितना रिजर्वेशन मिलेगा। नीचे लिखा है अनुसूचित जाति के लिए, जो पहला वर्ग है अनुसूची आ, इसमें तीन जातियां हैं, चमार, धूसिया, जाटव। और जो अनुसूची बा है उसमें है वाल्मीकि, धानुक, खटिक, धोबी और पैंसठ अन्य जातियां, जिनको आरक्षण का लाभ उस तरीके से नहीं मिल पाया जिस तरीके से मिलना चाहिए। तो जो एससी हैं उनको दो भागों में बांटा गया है और जो ओबीसी हैं उनको तीन भागों में बांटा गया है। हालांकि ये पहली बार नहीं है जो उत्तर प्रदेश में हो रहा है। यह कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, हरियाणा, बिहार, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र, तमिलनाडु और कई राज्यों में इस तरीके की व्यवस्था विद्यमान है। और यहाँ पर कई जो समाजशास्त्री हैं, कई लोग हैं, उनके स्टेटमेंट भी समाचार पत्र में दिए हुए हैं। जैसे यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है कि कौश कौलेश्वर प्रियदर्शी, ये प्रोफेसर है गोरखपुर विश्वविद्यालय के, इन्होंने कहा है कि कई दलित और ओबीसी जातियां आरक्षण के दायरे में आते हुए भी अवसरों से वंचित हैं। वाकई ये बात देखने को भी मिलती है कि बहुत सारी ऐसी जातियां हैं जिनका कोई प्रतिनिधित्व देखने को नहीं मिलता है। और लिखा है कि अभी तक दलित व ओबीसी की सत्ता में रहने वाली जातियों ने ही आरक्षण का लाभ उठाया है। जिस जाति की सत्ता रही है केवल उन्हीं जाति के लोगों को रिजर्वेशन का फायदा मिला है। तो अब देख देख लेते हैं कि इससे भी कितना फ़ायदा होता है और क्या होता है। तो दोस्तों फिलहाल ये हो गई आज की अपडेट, और इसी तरीके की अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग इस चैनल से जुड़े रहें। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो या इस तरीके की सूचनाएं आपको अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दिया करें। जिन मित्रों ने इस चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो सब्सक्राइब भी कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।